हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर पुनः स्वागत है। तो दोस्तों देखिए, आज का हमारा क्वेश्चन है, पाँच पपीता 150 यानी कि डेढ़ सौ रुपये में मिलता है तो दो पपीता कितने में मिलेगा? दिया हमें पाँच पपीता का दाम कितना? एक सौ पचास रुपये और मिल और दो पपीता का दाम हमें पूछ रहा है कि दो पपीता कितने में मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो देखिए पाँच पपीता हमें कितने में मिल रहा है? पाँच पपीता हमें मिल रहा है कितने में? डेढ़ सौ में, यानी एक सौ पचास रुपये में। ठीक है दोस्तों, अब हमें दो पपीता बताना है। सबसे पहले हम एक पपीता का निकाल लेते हैं तो दो पपीता का आसानी से बता सकते हैं। यदि दो एक पपीता का नहीं निकालेंगे तो दो पपीता का नहीं बता पाएंगे। तो देखिए एक पपीता का निकालने के लिए क्या करेंगे, देखिए एक पपीता बराबर एक पपीता बराबर क्या करेंगे, ये जो हमें पांच पपीता का दाम दिया है इसमें क्या करेंगे, इसी पाँच से भाग दे देंगे, यानी पांच पपीता के दाम में पाँच से भाग दे देंगे तो हमें एक पपीता का दाम मिल जाएगा। तो दीजिए भाग, पाँच एक के पाँच, पाँच तेईस पंद्रह, यानी तीस बार में। तो देखिए एक पपीता बराबर कितना आया, एक पपीता बराबर आया हमारा तीस रुपये। ठीक है दोस्तों, तो हमें बताना है दो पपीता का दाम, तो दो पपीता लिख लीजिए, दो पपीता बराबर, दो पपीता का निकालना है तो दो यहाँ लिखिए गुणे। अब हमें किससे, एक पपीता के दाम से गुणा कराना है। एक पपीता का दाम कितना आया है, तीस रुपये, तो तीस से गुणा करा दीजिए तो कितना आएगा, देखिए दो जीरो जीरो दो तीन छः, यानी साठ रुपये में हमें दो पपीते मिलेंगे। तो I hope दोस्तों कि यह क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आया होगा। तो देखिए इसी टाइप का एक अगला क्वेश्चन, तो देखिए ये हमारा अगला क्वेश्चन है, तीन किलो पपीता साठ रुपए में मिलता है तो एक किलो पपीता कितने में मिलेगा। मान लीजिए अभी तक हमने बताया कि एक पपीता दो पपीता कैसे निकालेंगे, अब किलो के हिसाब से कैसे पपीता को निकालेंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए तीन किलो दिया है तो पहले हम क्या करेंगे, तीन किलो का हम दाम लिख लेंगे। तीन के जी का दाम कितना है, साठ रुपये है। तो हमें एक के जी यानी एक किलो पपीता का दाम बताने यानी कितने में मिलेगा। तो देखिए एक के जी पपीता का दाम क्या आएगा, यानी एक किलो पपीता का दाम निकालने के लिए क्या करेंगे, ये जो हमें तीन किलो पपीता का दाम दिया है उसमें हम तीन से क्या कर देंगे, भाग कर देंगे, तो हमें एक के जी का दाम निकल आएगा। ठीक है दोस्तों, भाग दीजिए, ये आ जाएगा बीस, यानी एक के जी का हमें मिल जाएगा कितना, बीस रुपए दोस्तों। ठीक है, तो I hope दोस्तों कि यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। यदि यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कर लीजिए, और यदि हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद दोस्तों।